Hello my beautiful souls, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं और गाइज आप बहुत अच्छे तरीके से अपनी हीलिंग कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। गाइज एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को। देखने की कोशिश करते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी एंड हरिहरा उन्हें क्या गाइड कर रहे हैं, आपको क्या गाइड कर रहे हैं। सो, हम देखने की कोशिश करते हैं। सो जल्दी से करते हैं हम आपकी रीडिंग को start. Let's see. Okay guys, so focus कीजिए अपने पर्सन की एनर्जीज पे। एंड गाइस मेरे एक और चैनल है साइकिक टैरो shivi 888, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं स्पिरिचुअल रीडिंग्स के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं, वीकली रीडिंग्स के, मंथली रीडिंग्स के लिए। ओके, हम्म, आपके जो पर्सन है वो आप तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो ये ऐसा मैसेज आ रहा है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ मान लीजिए डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं हैं, या आपके पर्सन को नहीं मालूम कि आपकी लाइफ में क्या चल रही है, बहुत लंबे टाइम से आपका नो कांटेक्ट है। ये पर्सन आपको दोबारा से कांटेक्ट करना चाहते हैं, बट ये पर्सन आपको डायरेक्ट कॉल मैसेज नहीं कर सकते because इस पर्सन के पास या तो आपका कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है, या फिर उस उससे आप you know इस पर्सन को आपने ब्लॉक किया हो सकता है, या फिर आप किसी भी तरीके से ये पर्सन आपसे आप तक पहुंच नहीं पा रहे, तो किसी के थ्रू आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर ऐसा मैसेज है। यहाँ पर छह नंबर है, ठीक है, यहाँ पर सिक्स नंबर है। ओके, छह नंबर आजकल बहुत निकल कर आ रहा है। कहीं ना कहीं आपके जो पर्सन है आ, वो छह नंबर तो मुझे बैलेंस की बात कर रहा है। जैसे उस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि सबके साथ इस पर्सन ने बहुत किया, बहुत किया, बहुत किया, लेकिन आपके साथ इस पर्सन ने वो नहीं किया जो करना चाहिए था। आपके साथ चीज़ों को इस पर्सन ने बैलेंस नहीं किया, ठीक है, आपसे लेने का और आपको कुछ देने का नहीं, ऐसा इस पर्सन ने आपके साथ किया है, ठीक है।
आपके जो पर्सन आज के दिन थोड़ा सा कंफ्यूज है, ठीक है, कि इस दिशा जाएं कि इस दिशा जाएं, ये करें कि ये करें, ये सही रहेगा कि ये सही रहेगा, ठीक है। मतलब इस पर्सन की एनर्जी ये है कि थोड़ा सा ये पर्सन कंफ्यूजन में है कि मैं मतलब you know इस पर्सन की एनर्जी है कि मैं क्या करूं, आखिर आखिर मैं करूं तो करूं क्या, ठीक है। वो वाली एनर्जी इस पर्सन की है, ठीक है, मैं ये कर लूँ या मैं ये कर लूँ, मुझे इस तरफ जाना चाहिए, इस तरफ जाना चाहिए, ऐसा ना हो ये सब करने की वजह से ये हो जाए, कहीं ऐसा ना हो ये सब करने की वजह से ये हो जाए, कुछ ऐसी एनर्जी में पार्टनर है आपका। यहाँ पर you letter फिर से है, देखिए कुछ लोगों के पर्सन यू टर्न की सोच रहे हैं कि वो वापस आएंगे, ठीक है, मतलब वही एनर्जी है कि वापस चला जाऊं कि रुक जाऊं, ठीक है, आ, कहीं ऐसा ना हो कि ये करूंगा तो ऐसा हो जाएगा, कुछ ऐसा करूंगा तो वैसा हो जाएगा, कुछ ऐसी इस पर्सन की एनर्जी चल रही है, ठीक है। यूनिवर्स का पुश ये आ रहा है कि आपने चीज़ों को उस तरफ बैलेंस नहीं किया है, ठीक है। तो इस पर्सन के मन में आता है कि नहीं आपके साथ चीज़ों को बैलेंस करना है, फिर ये पर्सन डर जाते हैं कि अगर आपकी तरफ आ गए तो फिर बाकी सारी चीज़ों को कैसे मैनेज करूंगा या करूंगी। बड़ी यहाँ पर जैसे इस पर्सन के अंदर दुविधा चल रही है, ठीक है। अब इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि उसी वक्त इस पर्सन ने you know सही डिसीजन क्यों नहीं लिया, या फिर उस वक्त आप जब चीज़ें समझा रहे थे तो इस पर्सन ने समझा क्यों नहीं, या फिर बिना वजह इस पर्सन ने आपको खो क्यों दिया, ठीक है। वही एनर्जी है ना कि मतलब ऐसे होता है ना, यूनिवर्स ऐसे ही तो टेस्ट करते हैं। यूनिवर्स जब आपको आ, कोई चीज़ देने वाले होते हैं ना तो पहले आपको टेस्ट करेंगे कि आप वास्तव में इस चीज़ के लायक हैं, तो आपकी लाइफ में दो सिचुएशंस डालेंगे, ठीक है। एंड बिलीव मी, दोनों ही मतलब जो सिचुएशन होगी ना उसमें एक कहीं ना कहीं आपकी बहुत ज़्यादा खुशी होगी एंड दूसरी जो भी सिचुएशन उसकी बराबरी में डाली जाएगी ना वो कुछ ना कुछ बिल्कुल उससे मिलती जुलती होगी, जैसे वो बहुत ही बड़ा आडंबर होता है एक तरीके से, माया का एक बहुत ही बड़ा गेम, ठीक है। <clears throat> और यूनिवर्स देखने की कोशिश करते हैं कि आप अपनी चीज़ों के साथ कितने लॉयल हैं, ठीक है, आप कितने ईमानदार इंसान हैं, क्योंकि जो ईमानदार होगा ना वो लॉयल्टी चुनेगा। लेकिन कहीं ना कहीं जो ये सोच रहा होगा कि you know जिसका दिमाग बहुत तेज़ चल रहा होगा वो ये देखेगा कि फ़ायदा किस में है, ठीक है, वो समय के अकॉर्डिंग डिसीजन लेगा। तो यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि पर्सन ऐसा सोच रहे हैं कि उसी वक्त सही डिसीजन लेना चाहिए। तो उस वक्त यहाँ पर आपके पर्सन को डेफिनेटली यूनिवर्स के थ्रू टेस्ट किया गया था, जहाँ पर आपके पर्सन ने उस वो आपका पर्सन उस टेस्ट में फेल हुआ है, ठीक है। <laughs> यूनिवर्स भी ना जब आपको ट्रू लव दे रहे हैं और आपको ट्रू लव दे रहे हैं, आपको एक बहुत अच्छा इंसान दे रहे हैं, और आप और ये देखने की वो कोशिश करते हैं कि क्या आप वास्तव में इस अच्छे इंसान के लायक हैं भी या नहीं, या फिर आप you know इस अनकंडीशनल लव के लायक हैं भी या नहीं, ठीक है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि यूनिवर्स ने मुझसे छीना, बट ये आपको ऐसा गलत लगता है। यूनिवर्स की प्लानिंग आपके लिए डेफिनेटली कुछ होगी, उससे आपको छीना, लेकिन आपको ये चीज़ बाद में समझ में आती है, पहले नहीं आती। पहले आपको लगता है कि मेरे से गया है, ठीक है। वो कहते हैं ना कि मैंने एक बार ये चीज़ आपको उसमें बताई थी किसी रीडिंग में कि जब हम लोग छोटे होते हैं, बच्चे बच्चे खेल रहे होते हैं, तो अगर <laughs> कभी लड़ाई हो जाती है बच्चे बच्चे में, तो जो माँ है वो सबसे पहले अपने बच्चे में थप्पड़ लगाकर उसको अपने पीछे कर लेती है, ठीक है, ताकि कोई और उसको थप्पड़ ना मार सके। तो वही एनर्जी होती है कि यूनिवर्स पहले आपको आ, ऐसा फील करा देते हैं कि <clears throat> आप, आपके साथ सब कुछ हुआ है, बट अंत में कहते हैं ना कि आप समझ गए होंगे, तो वो एनर्जी है यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं पर्सन ऐसा ही सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि इतनी अच्छी आ, सब कुछ मेरे हाथ में था और सब कुछ मेरी you know सब कुछ मेरी मर्जी के हिसाब से हो रहा था, सब कुछ मैं मेरी मर्जी थी, सब कुछ मेरा अच्छा हो रहा था, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी क्या इस पर्सन की ऐसे कन्फ्यूजन चलनी ज़रूरी थी क्या, मतलब कहीं ना कहीं खुद को ब्लेम करते हुए ये पार्टनर नज़र आ रहा है कि क्या ज़रूरत थी इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने की, इतना ज़्यादा दिमाग लगाने की। क्या होता है ना, जब आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं ना तो आप सोचते हो मुझे सबसे अच्छा मिल जाए, ठीक है, लेकिन उस वक्त आप कहीं ना कहीं अपने दिल की सुननी चाहिए। जहाँ पे आपको लॉयल्टी लगती है, दिल आपकी आवाज़ दे रहा है, वहाँ अगर आप जाते हैं तो आप खुश रहेंगे। लेकिन अगर आपने ये सोचा अरे बहुत अब बढ़िया ऑप्शन है, निकल लेते हैं, बस फिर वहाँ फंस गए आप, ठीक है। यूनिवर्स फंसाने की कोशिश करता है कुछ भी देने के पहले, वो आपको टेस्ट ज़रूर करते हैं कि तुम्हारे अंदर किस तरीके की you know किस तरीके की एनर्जी है, किस तरीके की भावनाएं हैं। <clears throat> तुम कोई चीज़ ऐसी जो तुम्हें दी जा रही है उसको तुम डिज़र्व करते भी हो या नहीं, या फिर तुम्हें सिर्फ ऐसे ही दिए दे दिए गए हैं, क्योंकि ऐसे दे देंगे तो तुम बाद में भी कदर नहीं करोगे। जो इंसान पहले कदर नहीं कर रहा है, अगर वो अवेकन नहीं है तो वो कदर बाद में भी नहीं करेगा, यानी वो बाद में भी यही कहेगा कि मुझे ऐसा दे दिया वैसा दे दिया, ठीक है। सो वो एनर्जी यहाँ पर है, कहीं ना कहीं यही चीज़ इस पर्सन को समझाने की ज़रूरत थी कि आप एक्चुअल में आपकी वैल्यू क्या है। ओके, हम्म ये पर्सन ऐसा भी सोच रहे हैं इस वक्त में आपको लेकर कि आपसे बढ़िया बांट नहीं सकता कोई, ठीक है। मतलब वो क्या ना बड़ा कलेजा चाहिए, ठीक है, ना बटोरने के लिए, हमारे कहते हैं ना समेटने के लिए, ठीक है, हमारे यहाँ से लैंग्वेज बोली जाती है बटोरना या समेटना, ठीक है। मतलब उसको उसको करने के लिए ना मतलब आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, उसको तो क्या है हाथ फैला दो दो जो कुछ आ रहा है आपके झोली में सब लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ। बांटने के लिए जिगर चाहिए, ठीक है। तो वो एनर्जी आपके पर्सन को आप में नजर आती है, कोई भी चीज़ देने का, कोई भी चीज़ सहने का, ठीक है। मतलब श्री हरि श्री हरि की भी मैंने एक बार ये बात सुनी थी, वो भी कहते हैं कि शक्तिशाली वो नहीं होता जो अत्याचार अच्छा कर सकता है, जो अपना you know अपना वो अपना वो आगे बढ़ा सकता है, ठीक है। मतलब वो लोगों को जो कंट्रोल कर सकता है, शक्तिशाली वो नहीं होता, शक्तिशाली वो होता है जो सहन कर सकता है, क्योंकि सहन करना सबके बस का काम नहीं है। तो वो सहन शक्ति आपके अंदर बहुत स्ट्रांग इस पर्सन को नजर आती है। हम्म यहाँ पर टू नंबर भी है, कहीं ना कहीं आपके पर्सन की आ, जो एनर्जी है वो यूनिवर्स ने कुछ इस तरीके से शायद समझी थी पास्ट में। मुझे ऐसा मैसेज मिल रहा है कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं इस तरह की एनर्जी में थे कि वो उसको कहीं ना कहीं आपसे ऐसा लग रहा था, ठीक है, उसको भी कहीं ना कहीं आपसे ऐसा लग रहा था कि कहाँ फंस गया वो, ठीक है। मैं आप झूठ नहीं बोलूँगी, यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी मेरे को फील हुई है जैसे यूनिवर्स को भी आपके पार्टनर में वो चीज़ नज़र आई थी कि वो ऐसा सोच रहा था कि मैं कहाँ फंस गया, ठीक है, मुझे, मैं कहाँ इस कनेक्शन में फंस गया, क्यों आया मैं इस कनेक्शन में। पास्ट में उसकी थॉट प्रोसेस थे, ठीक है, इसी तरीके से उसके थॉट्स चल रहे थे उसके दिमाग में, इसी वजह से भी यूनिवर्स ने आप दोनों को थोड़ा सा सेपरेट किया हुआ है, ठीक है। आपको तकलीफ हो रही है तो आपकी हीलिंग चल रही है, बट यस इस पर्सन को जब ये लग रहा था कि कहाँ कहाँ फंस गया मैं, तो यानी कि वो समझ ही नहीं रहा है कि आप, आप एक्चुअल में क्या हैं, ठीक है, उल्टा उसे ये और लग रहा है कि वो कहाँ फंस गया, तो ज़रूरी है आप दोनों के बीच में सेपरेशन, ऐसा मैसेज मिल रहा है यहाँ पे। यहाँ पर एक कैंडल भी दिखाई दे रही है। <laughs> ओ my God, ऐसा हो सकता है किसी का पर्सन Candlewax रीडिंग देखता है क्या? <laughs> क्योंकि यूनिवर्स उसकी तरफ भी टैरो भेजते हैं, भेज सकते हैं, बट ये होता है कि बहुत ज़्यादा लॉजिकल लोग, क्योंकि वो इन सब चीज़ों में ज़्यादा बिलीव नहीं करते तो वो आते नहीं हैं इस तरफ, ठीक है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ऐसा मानते ही नहीं कि ये सारी चीज़ें भी होती हैं, ठीक है। तो अब लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मानते हैं, ठीक है, कुछ लोग इतने ज़्यादा ओवर प्रैक्टिकल नहीं होते हैं। तो यहाँ पर वो मैसेज निकल कर आ रहा है, मुझे यहाँ पर कैंडल दिखाई दी है, तो हो सकता है Candlewax रीडिंग देखते हो आपके पर्सन आपकी <laughs> या फिर किसी और, you know, किसी और Tarot reader की या फिर मेरी, पता नहीं, I don't know, but I think ये पर्सन ऐसा करते हैं के मैसेज आया है कहीं ना कहीं से उड़ते हुए आया है, तो यूनिवर्स ने दिया है I think. Okay, हम्म, अच्छा, किसी का सवाल आया था मैम मुझे समझ में नहीं आता है कि मैं क्या करूं, ठीक है। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मैं बताती हूँ। पहला ऑप्शन ये है कि आप personal reading लें और अपने आंसर को जान लें, लेकिन उससे आप संतुष्ट होंगे नहीं, ठीक है, बिना हीलिंग के आपको संतुष्टि नहीं आएगी। दूसरा है आप हीलिंग करें अपनी, ठीक है, और हीलिंग करके यूनिवर्स से पाथ मांगते जाएं कि मेरे लिए क्या करना सही है, ठीक है, और अब यूनिवर्स से पाथ मांगिए और उसी के अकॉर्डिंग अपना डिसीजन लीजिए कि मुझे अपने किस पार्टनर को जगह देनी चाहिए अपनी लाइफ के अंदर।
तीसरा, अगर आपका एक्स आपकी तरफ आ रहा है और आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो पहले अपना डाउट क्लियर करें, फिर किसी कनेक्शन में आगे बढ़ें। और कोई नेक्स्ट आपकी तरफ आ रहा है तो भी आप यूनिवर्स से आंसर मांग सकते हैं, उसके बाद ही आप किसी कनेक्शन में जंप करें, ठीक है। यूनिवर्स हमेशा आपकी मतलब मदद करने के लिए तैयार बैठे हैं, लोग हेल्प नहीं मांगते हैं, लोग उनसे इच्छाएं पूरी करवाना चाहते हैं, लोग उनसे अपने आप को ठीक करवाना नहीं चाहते। मैं कहती हूँ जब इतने सारे घाव लगे हैं तो पहले खुद को ठीक कर लो, हर तरफ से जहाँ से टूटे हो वहाँ से पहले अपने आप को जोड़ लो, देन किसी कनेक्शन में जाओ, ठीक है, ताकि आपकी आपकी भी एक you know आपका एक वो हो सके कि हाँ आप कुछ हैं, आपकी कोई वर्थ है। अदरवाइज फिर आपको उसी तरीके से ट्रीटमेंट मिलेगा कि आप कुछ नहीं है, या फिर आप ऐसा सोचेंगे कि मैं कुछ नहीं हूँ, मुझे तो इसी के भरोसे ज़िंदगी जीनी है। सो वो वाली एनर्जी है, ओके। यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है, कहीं ना कहीं आपके जो पर्सन है ना वो अब आपकी वर्थ रियलाइज कर रहे हैं। समय निकल जाने के बाद तो इंसान को याद आता है कि मेरे पास हीरा था, मैंने फेंक दिया, तो वो एनर्जी भी है यहाँ पे, ठीक है ना। सो ये जो गलती आपके पर्सन ने की है ना जल्दबाजी में, ये मैं नहीं चाहती कि मेरे व्यूअर्स करें। आप अपने सारे बात यूनिवर्स से मांगिए, कोई ना कोई रीडिंग के थ्रू, कोई ना कोई गाइडेंस के थ्रू आप तक सारे क्वेश्चंस के आंसर पहुंचते चले जाएंगे और वो आपको बहुत सही जगह पहुंचा देंगे एक टाइम पे। आपके मनी ब्लॉकेजेस सारे हील होते ही होते हैं स्पिरिचुअल जर्नी में, आपके आपको अप्रिसिएशन मिलता ही मिलता है स्पिरिचुअल जर्नी में, ठीक है। और आपकी सारी चीज़ें यूनिवर्स खुद करते हैं कंप्लीट, बस आपको ट्रस्ट करना होता है और गो विद द फ्लो जाना होता है। जो भी आपसे कहा जा रहा है हीलिंग के लिए उसे फीलिंग करते जाइए, ठीक है। और ना यहाँ जाइए ना वहाँ जाइए, जब तक आप श्योर नहीं हो जाते किसी कनेक्शन में जाने के लिए तब तक मत जाइए, ठीक है। चलिए देखते हैं कार्ड्स आप लोगों के लिए क्या बोलते हैं। प्लीज गाइड मी एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है।
प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, डेविल क्यों आया है? ओके गाइस, तो हमने डेविल को क्लैरिफाई किया कि क्यों आया है। तो आपका पर्सन आज के दिन पता है क्या सोच रहा है? सोच रहा है मैंने अपनी ईगो के चलते, अपनी रूडनेस के चलते, अपने घमंड के चलते, अपनी अपनी नौटंकी के चलते, जो भी वो करता है या करती है उसके चलते मैंने एक बहुत अच्छे कनेक्शन को खोया है, ठीक है। ये यहाँ पर इस पर्सन की एनर्जी और मैंने उसे खोया अपनी बेवकूफ़ियों से। यहाँ पर डेविल की एनर्जी है, डेविल आया है टू ऑफ कप्स के नीचे, यानी बहुत ही खूबसूरत कनेक्शन था वो। लेकिन डेविल क्या था? डेविल था इस पर्सन का ईगो, इस पर्सन का एटीट्यूड, इस पर्सन की नौटंकी, इस पर्सन का you know अपनी अपनी चलाना, शॉर्ट की एनर्जी है कि मेरे मैं राजा हूँ, मेरे हिसाब से होना चाहिए, मैं ही सब कुछ करता धरता हूँ। सो लाइक वो एनर्जी है। ये पर्सन अपने बारे में तो ऐसे ही सोच रहे हैं। अब यहाँ पर यहाँ पर एक चीज़ आ रही है, यहाँ पर जो इस पर्सन के दिमाग में लगातार चल रहा है वो ये है कि ये ऐसा सोच रहे हैं कि आप किसी और के साथ न्यू बिगनिंग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कार्ड बार बार आ रहा है और ये पहले जो एनर्जी दे रहा था वो फैमिली की दे रहा था, बट अभी जो मैं चैनल करती हूँ ना, जब भी इस कार्ड को देखती हूँ ऐसा लगता है इस, इस इंसान पे मेरी नज़र जाती है जो कितने चुपके से इन, इस फैमिली को देख रहा है। इस पर्सन के दिमाग में यही चल रहा है लगातार कि कहीं ना कहीं आप किसी और के साथ जा रहे हैं, आप किसी और के हो रहे हैं, ठीक है। देखिए जितनी तकलीफ आपको होती है ना उतनी तकलीफ आपके पर्सन को भी होती है, लेकिन जब तक वो ईगो में होता है वो उसको वो चीज़ समझ में नहीं आती क्योंकि उसका लेसन बन रहा है, ठीक है। लेकिन जिस दिन उसको वो चीज़ समझ में आएगी या फिर आती है, अब अब आप कहोगे कि मैम समय निकल जाने का क्या फ़ायदा, मान लीजिए किसी के पार्टनर की मैरिज हो गई, अब अब निकल जाने का मैम क्या फ़ायदा, ठीक है। वो फ़ायदा वायदा दूसरी चीज़ है, ठीक है, वो तो यूनिवर्स की मर्जी से हो रहा है सब, उसका कर्मा है तो वो जैसा होगा वैसा सोचेगा। लेकिन यहाँ पर उसको रियलाइज़ तो होने वाला है, रियलाइज़ होने से तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला। यूनिवर्स ने सबके लिए अलग अलग चीज़ें सोच कर रखी हैं, जिसके लिए जो सोचा होगा चीज़ें उसी के हिसाब से होने वाली हैं। लेकिन इंसान के मन में डर तो क्रिएट होते हैं क्योंकि उसे तो फ्यूचर नहीं पता ना, उसे तो अभी प्रेजेंट पता है और प्रेजेंट में तो वो किसी को अपना मान रहा है, अपना देख रहा है, तो वो तो उसी हिसाब से चलता है। उसे तो नहीं पता फ्यूचर में क्या होने वाला है, कैसा होने वाला है, यूनिवर्स ने क्या सोच के रखा है, तो उसके मन में तो डर क्रिएट होते ही होते हैं। किसी को फ्यूचर की क्लियर पिक्चर पता हो तो वो डरे ना, बट ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चीज़ें तो धीरे धीरे ही आगे बढ़ती हैं। तो जैसे इस पर्सन के मन में भी वो डर क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा डर क्रिएट हो रहा है। वो चीज़ें इस पर्सन को आपसे बाद में रियलाइज हुई, जो आपको पहले हुई वो उसको बाद में हो रही हैं, ऐसा यहाँ पर मैसेज है। एंड दूसरा कार्ड है एंड फोर ऑफ वॉन्ड्स का एंड थ्री ऑफ कप्स। अगर थर्ड पार्टी के साथ ये पर्सन किसी, देखिए यहाँ पर फिर से वही मैसेज आया है, यहाँ पर फोर वॉन्ड्स भी हैं और थ्री ऑफ कप्स भी है। ऐसा लगता है कि थर्ड पार्टी के साथ या थर्ड पर्सन के साथ ये पर्सन किसी मैरिज वगैरह में फिक्स हो गए हैं या फिर you know marriage वगैरह फिक्स हो गई है, ऐसा कोई मैसेज है। तभी ये पर्सन ना बार बार, जैसे कल भी ये मैसेज निकल कर आया था कि सामने वाला इंसान ना अब चाहता है चीज़ें, लेकिन अब चाहने से होता क्या है, सब तुम्हारी मर्जी से थोड़ी होता है, ठीक है। सो वो एनर्जी है यहाँ पर। बट यहाँ पर कार्ड है wheel of fortune, ace of wands and queen of cups, ठीक है, सॉरी एस ऑफ कप्स। तो देखिए एक चीज़ तो ये हुई कि क्या यहाँ पर हुआ, फिर दूसरी चीज़ वो होती है कि क्या परमात्मा करने वाला है। और परमात्मा के लिए मुझे नहीं लगता कि कोई चीज़ मुश्किल मुश्किल है, ठीक है। वो इस पर निर्भर करता है कि वो किसको क्या देना चाहते हैं या फिर उन्हें लगता है कि किसके लिए क्या सही है। तो इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ ना कि यूनिवर्स को कभी ये मत बताओ कि परमात्मा आप मुझे ये दे दें, ये दे दें, ये दे दें, ये मेरे लिए सही है। मैं हमेशा ये बोलती हूँ कि यूनिवर्स से हमेशा ये बोलो मेरी लाइफ में आप जो सबसे बेस्ट हो सकता है आप वो करिए। जब आप यूनिवर्स को ये चार्ज दे देते हैं ना, जब बार बार ऐसी अफर्मेशन देते हैं कि आप मेरे लिए वो करिए जो सबसे ज़्यादा बेस्ट है, अब उस बेस्ट में ऐसा भी हो सकता है कि आपकी पसंद इन में हो या आउट में हो, मतलब ऐसा हो सकता है कि आप जिसे पसंद कर रहे हैं वो उस बेस्ट में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो आपको दोनों सिचुएशन के लिए रेडी रहना पड़ेगा। अगर वो आपकी बेस्ट में आ रहा है तो ही वो आपकी लाइफ में आएगा, अगर वो आपके बेस्ट में नहीं आ रहा है तो वो आपकी लाइफ से जाएगा, ठीक है। और अगर जाएगा तो आपको जाने देना होगा, ठीक है। तो आप यूनिवर्स को कभी ये ना बताएं कि मुझे ये चाहिए या वो चाहिए। आप तो यूनिवर्स से ये बोलें कि आप मेरे लिए जो बेस्ट है, जो मेरे लिए बना है, जो मेरे लिए ही बना है, जो आपने मेरे लिए बनाया है, जो डेस्टाइंड है, जो अच्छा है, वो मेरे लिए कर दीजिए। तो वो चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोगों के कनेक्शन में डेस्टाइंड चीज़ें हैं, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम में ना जो कनेक्शंस जुड़ रहे हैं उनका कोई सर पैर नहीं है, वो ईगो में जुड़ रहे हैं या किसी सौदेबाजी में जुड़ रहे हैं, ठीक है। एक एक सोल, एक you know एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि आ, ऐसा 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 लड़की वाले करेंगे, ऐसा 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 लड़के वाले करेंगे तो एक शादी हो जाएगी, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट है, एक तरीके से सौदेबाजी है। तो अगर इस तरीके की मैरिजेस हो रही हैं तो फिर कुछ कार्मिक भी हो सकती हैं, लेसन्स भी हो सकते हैं उनमें फैमिली के लिए या फिर आपके पार्टनर के लिए। तो यहाँ पर ऐसे मैसेज निकल कर आ रहे हैं। हमें नहीं पता है कि यूनिवर्स किस तरीके से चीज़ों को प्लान करता है। बस मैं इतना बता सकती हूँ कि अच्छे, जिसने अच्छा किया उसका कभी बुरा अंत नहीं हुआ है, ठीक है। जिसने अच्छे कामों को किया है, जिसने कभी किसी का बुरा नहीं किया, उसका बुरा अंत नहीं हो सकता है। बस मुझे इतना पता है। तो यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही है। बाकी अगर आप फिर भी जानना चाहते हैं, फिर भी आप एक अच्छी गाइडेंस लेना चाहते हैं, तो आप किसी पर्सनल रीडर से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बट किसी ऐसे रीडर से कॉन्टैक्ट करिए जो आपको पर्सनली बहुत अच्छा गाइड कर सके। ओके, फिलहाल तो मैं नहीं देती हूँ, <laughs> मेरे व्यूअर्स बोलते हैं मैम आप दे दीजिए पर्सनल रीडिंग। मैं कोशिश करूँगी जल्दी स्टार्ट करूँ, बस भोलेनाथ ही करवाएंगे जब करवाएंगे, श्री हरि का जब मन होगा तभी स्टार्ट हो पाएगी वो रीडिंग, <laughs> ठीक है। सो ये आप लोगों के लिए रीडिंग निकल कर आ रही है। चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन के मैसेजेस क्या हैं आपके लिए।
Your fantasies blend with mine. I see your face every time I close my eyes. Oh wow. I can be as silly as I like without worrying that you would love me less. When I'm with you, I can't, I can be myself. When I am with you, I can be myself. You care and comfort me when I'm in a bad mood. You compliment me. Okay, तो ये बहुत ही अच्छे मैसेजेस दे रहे हैं आपके पर्सन। डेफिनेटली आप इस रीडिंग को क्लेम कर सकते हैं। आपको और किस तरह की रीडिंग पसंद है ये भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.